नमस्कार मैं दिने शर्मा फैसन स्टेडीज में आप लोगों का स्वागत है आज मैं आपको सेमी स्टिच कुर्ती है ये ये काटना सिखाऊंगी इसका जो नाप है गो है फोलर वाली कुर्ती है ये लंबाई 44 इंच, तीरा 16 इंच, चाती 36, कमर 28, हिप 40, बाजू 18 और मोरी 5 ये इसका नाप है और इसको किस तरह से काटन करेंगी आईए मैं आपको कटन करना सिखाती हूँ और आपको इसको बड़े ध्यान से देखना और इसकी कटन सीखना ये देखिए ये हमारी सेमिस्टिस कुटी है ये इसी तरह से मार्किट से आती है स्लीव लगी हुई है इसमें कोलर भी लगा हुआ है तो इसको हम किस परकार से कटन करेंगे कि यह मैं आपको बताते हैं I'll buy हैं को हम विल्कुल अलग यह जो स्लीव लगे हुएए इंको हम अलग करदेंगे और उसके बाद तो किस परकार हो रोन क्टिंग करको करें members कुरूं graph स्लेप को अलग कर देते हैं अब देखिए ये मैंने दोनों बाजों को अलग कर दिया है इनको हम अलग रख देते हैं और ये देखिए अब ये दो पार्ट होगे ये बैक फरंट है और ये हमारी बैक है तो हम किस परकार से लेंगे एक तो दो तरीके से हम कर सकते हैं तो हम इस गड़े को भी अलग कर दें तब कटिंग कर सकते हैं लेकिन मैं यहां गड़े को अलग नहीं करूंगी इसी के साथ इसकी मैं कटिंग करूंगी तो सबसे पहले हम चया करेंगे इस परकार से आप इस कपड़े को फोल्ड कर लो इस तरह से देखिए इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लीजी कोलर भी आपका इसी में रहेगा और इस तरीके से इस तरीके से और इसका सेंटर लेते हुए इसके इस परकार बिलकुल सेंटर करके और आप इसको रख लेजी इस परकार से इस तरीके से आप इसको रख लेजी और यह जो है सिलाई से आप इसके सिलाई मिला करके और गले से गड़ा मिला कर इस परकार से देखिए क्योंकि रेडी मेट में बहुत सारी सिल्ले में गलतियां होती है इस परकार यह देखें, मैंने यहां से सेंटर से सेंटर मिला लिया, यह देखें, और इस परकार यह देखें, यहां से भी सेंटर से सेंटर मिला करके इस तरह से रख लिया, इस तरह से रख लिया, इस तरह से रख लिया, अब इस इससे को इस तरह से कर ले लिया, इसको भी इस तरीके से रखें में और इसका भी सेंटर निकाल लेए इसको इसको रखते लिए इस तरीके से जैब देखो धेयां से बिलकुल ऊपर नीचे रखना है इसको इसको इस परकार मैंने इसको अरख दिया है और इसको ऐसे पलट लेंगे इस तरह के सेंगे के बिल्कुल इस तरह सेट करके और हम इसको इस तरह लेंगे अब जो मेरा नाप है उसमें तीरा जो है 16 इंच मेरा तीरा है तो मैं 16 इंच को जो है वह 16 इंच कैसे लेंगे देखो यह हमारी बैक साइड है इस बैक से लेंगे यहां से जो है हम इस परकार से यह देखिए 16 इंच निशान लगाएंगी ठीक है और थोड़ा सा सिलाई के लिए भी लिए लिंक तो सवाट के करीब निशान लगा लेगे सवाट के बाद निशान लगाने के बाद यहां से सोल्डर जो है वो मैं सात इंच लूँगे सात इंच इस परकार से यह देखिए और चातिस चाति है मेरी चाति चातिस है तो चातिस चाति के लिए हम क्या करेंगे नो चोग चातिस तो यह नो इंच हम यहां तक ले लेंगे और इसके अंदर पोना इंच जो है एक्स्ट्रा लेंगे तो यह हमारा आजाएगा पौने 10 इंच मैं यह जो लेती हूँ यह जैसे 36 है उसका चोथा हिस्सा लेकर के उसमें पौना इंच जमा कर देती हूँ तो यह हमारा पौने 10 आजाएगा यही से हम कमर की लंबाई लेंगे कमर की लंबाई हम लेते हैं 14 पंदरा इंच हम लंबाई रखते हैं 14 भी रख सकते हैं कोई छोटा वेक्ती है और यह अगर कोई ज़्यादा लंबी है तो उसका हम 15 रख लेते हैं यहाँ पर मेरी कमर जो है इसमें 28 इंच है तो 28 7 चोख 28 और पौना ही इंच में यहाँ जमा करूंगी तो यह मेरा कोणे आठ इंच आज जाएगा 7 चोख 28 और पौना ही इंच में जमा करूंगी अब हिप का जो निशान है वो 21 वाइस पर हम रखते हैं हिप हमारी 21 और 22 पर हम रख लेते हैं और यह अपनी इच्छा गयानों साथ भी रख लेते हैं कोई 20 भी रख लेते हैं जिसको चाथ जाएगे तो इस परकार हिप में मैं क्या करूंगी 40 मेरी हिप है उसमें मैं सिरफ आधा इंच जमा करूंगी यह साड़े दस हैं आजाएगा अब इन तीनों निशानों को किस तरह से मिलाएंगी यह शेव पट्टी लोगी और इस शेव पट्टी को आप इस तरह से करके ऐसे और फिर इसको हम इस तरह से रखेंगे इस परकार से यह हमारा निशान हो गया इसको हम सीधा निशान लगा लेंगे यह हमारा सीधा निशान यह हमारे देखें सिलाई का फिटिंग का निशान आ गया है मैं दुबारा से बताती हूँ यह तीरा है तीरा जब भी हम कोलर का गंदा बनाते हैं तो जितना तीरा होता है उसमें आदस हींच पल्स करके कटीरे की चोड़ाई पर निशान लगाते हैं आर्म होल 6.1.5 इंच मैंने रख्या है तैयार और कटिंग मैंने ये 7 इच पर कटिंग किया है इसमें मैंने सिलाई मारजन 7 इंच के अंदर ही रख दिया है छाति की चोड़ाई छाति का चोथा जमा पो नाइंच किसी भी कमीज को हमसिल रहे हैं उसका नाप जो है अगर सही फिटिंग आपको लेनी है तो आप इसी नाप के इसी अनुसार आपको लेना चाए वो 38 छाती हो 40 छाती हो 42 जितनी भी कोई भी छाती हो लेकिन आप इसाब अगर यही रखोगे तो आपका जो है नाप कमीज जो है बहुत ही अच्छी फिटिंग का बनेगा तो ये चाती का चोथा जमा पोना इंच कमर का चोथा जमा पोना इंच और हिप का चोथा जमा आधा इंच ये मैंने सिलाई का निशान लगा दिया है और यहाँ पर ये देखे यहाँ पर ये कोणा बढ़ गया ये हमी कोणा नहीं बढ़ आना इसको हमें इस तरह से गोलाई से मिला देना है दो इंच एक्स्ट्रा लोंगी यहां से 1.5 इंच एक्स्ट्रा ले लो यहां से भी मैं 2 इंच एक्स्ट्रा लूँगी और इसको आपस में इस तरह से मिला दो यह मेरा कटिंग का निशान है कमीज का और यह कमीज की फिटिंग का निशान यहां से मैं फिटिंग की सिलाई लगाँगी इसको हम ओमक देंगे अब यह आरम होल में जो है कमीज के अंदर आरम होल होता है कि हम इसकी गोलाई किस परकार से करें देखो यहां से यह एक निशान लगा लो निशान लगाने के बार ये डेडिंच ऐसे निशान लगा लो डेडिंच ठीक है डेडिंच या सवाइंच भी हम रख सकते हैं तो इसको इस परकार से हम गोलाई लगा लें इस परकार से यह देखिए यह हमारे बैक की गोलाई है अब फ्रेंट की गोलाई जो है कैसे लेते हैं इधर से आप एक इंच अंदर चले जाओं कि मैं बहुत ही सरल तरीक आपको बता रही हूँ गन्फूज वा ला निशान बिल्कुल नहीं और नहीं कन्फ्यूज करने वाली बात आपको बताऊंगी यह देखिए यह मैंने अंदर एक इंच लिया है यहां इस लाइन से अंदर की तरफ एक इंच लिया है एक इंच लेने के बाद इसको देखो इस परकार से हम तिर्चा मिला देंगे यह से ऐसे तिर्चा मिलाने के बाद और फिर इसकी जो गोलाई है वो इस परकार से लेते हुए निशान लगा देंगे यहां से तो आधा इंच है और इस परकार से आप इसकी गोलाई मिला और इस परकार से मेन इसकी गोलाई है और इसकी भी ये देखी ये मेरी बैक की गोलाई है कमीज की और ये मेरी कमीज की फरंट की गोलाई है फरंट की गोलाई मैंने आपको बताए यहां से एक इंच अंदर की तरफ लेकर के तिर्चा निशान लगा दिजी और यह फरंट की जो बैक की जो गोलाई है वो हम यहां से डेडिंच ले करके और इसकी गोलाई इस परकार से मिला देंगे तो यह कमीज के निशान मैंने लगा दिये हैं और iste आगए आप को कुर्थिंग करके और दिखाते हूँ कि कटिंग करने के लिए सबसे पहले जो है सबसे पहले यह दो यह कटिंग करते वक facto बी आप एक बार जरूर ध्यान दे लें लेना कि ये आपकी जो सिलाई है ये वाली ये मिलनी चाहिए या आप यहाँ पर एक पिन लगा सकते हैं ताकि आप कटिंग करते वक्त कोई गल्ती ना करें इस परकार से जो है ये देखिए अब मैं इसको कटिंग कर देती हूँ सबसे पहले हमें बैक की कटिंग करनी है इस तरी किसे इस परकार से यह हमारी कटिंग होगी है कमीज की अब क्या करना है अब अगले हिस्से को उठा लेंगे और पिछले को ऐसे ही छोड़ देंगे इस परकार से यह देखिए इस परकार बिछा दूँए इस परकार आप बिछाईए और इसको ऐसे लेकर करें इस परकार से कटिंग कर लेंगे कटिंग करने के बाद एक कट यहां लगाऊँ और यह और यह और यह कट यह हम इस बैक के साथ मिला करके कटिंग कट लगाएंगे ताकि इन जब हम सिलाई करते हैं तो इनका जो बैलैंस है वो बिल्कुल बराबर आ जे बार जए यह क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम सिलाई जो है खीच कर लगा देते है अगला इससा खीच जाता है पिछला दिला रह जाता है तो कई बार कपड़े में कान आ जाती है आप लोगोंने कई बार देखा होगा कि कमीज जो है वो घूम जाता है तो जब इस परकार से आप बैलेंस मार्क्स लगा लेंगे इस तरीके से तो आपका कमीज जो है वो घूमेगा नहीं एक दम अच्छी फिटिंग आएगी इस परकार आप कट लगा लें कट लगाने के बाद अब आप क्या करें इसके निशान जो है इस परकार से हम इसके निशान उतार लेंगे इस साइड फरंट के इस साइड हम ये देखी आपको दिखाई दे रहा होगा इस निशान आगए है इन निशानों को हम इस परकार से उतार लेंगे ताकि सिलाई करते वक्त जो है हमें आसानी रहे इस परकार से ये देखो इस परकार से ये देखो हम इसको इस तरह भी कर सकते हैं कि पहले इस पर इच्छा सा गहराचा खुञा करके और इसको हम इस तरह से भी पलट करके निशान लगा सकते हैं इस तरह से भी हम लगा सकते हैं देखे इसपर कार करते हो राम इस तरह से भी निशान बतार सकते हैं यह आपका कमीज काट गया है और यह देखे कितने ने अच्छे तरीके से क defrin की है कि इसलाई करने इसमें अब हमें कुछ क्षी नहीं करना साइड की सिलाई लगानी है और बाध्यू चड़ानी है और ये तो मैं आपको अगली वीडियो में सिल करके भी दिखाऊंगी कि किस परकार से सिलते हैं अब मैं आपको बाजू की कटिंगं बता दू कि बाजू को किस तरए से म्मारा अर्म होटें है हुम क्या करेंगे ये कि ये पितिंग का निशान है ये इस को इस परकार से नाप सकते हो यह देखिए हुए हाँ से साध्याथ अध्याया है तो यहाँ से कि देखे, यंदिचे, और यह 50 इंच है, और यह सब तम यहां से ले करके और हमें यहां तक ना पने हैं, यह-बहुगा, यह-बहुगास, हम्हआरी सबसाइफ, तो में स्लीव में भी क्या करेंगे ये हमारी स्लीव है ये देखो इस पर अभी प्रेस करने के बाद आप क्या करें ऐसे रखो इसे रखें और इसको इस परकार से इन देखो अब वहां से जो मैंने मुडर लिया था तो सवा साथ आ रहा था ये देखो या लो पागो यह सवाका साथ पूरा नहीं है तो इसमें हम जोड लगाएंगे यह कि हमें बाद जो पूरी चाहिए तो जोड लगाने के लिए यह यह जो मेरी साइड से जो पप्ड़ा बचा है इसे लिए यह लग कर सब्रक्बार इस मेरक पर सब करके प्रकर और यह देखिए सवा साथ इंच यह इतना आएगा यह मैं निशान लगा देती हूँ डेड़ इंच मैंने मारजन रखा है डेड़ इंच का यह निशान आ जाएगा इस परकार से और इसकी लंबाई अठारा इंच बेने रखनी है तो मैं साड़े अठारा लूँगी और इसको इस तरह से मोड़ दूँगी यह मोडने का है और यह मेरे तयार नाव है यह देखिए साड़े अठारा साड़े अठारा ही मैं यहां से रिले करके और इसको तीन इंच बारती यह 36 क्योंकि 36 चैस्ट है तो मैं यहां पर तीन इंच की गोलाई दूँगी तो गोलाई देने के लिए इधर से में ड्हाई पूने तीन इंच ऐसे सीधा निशान लगाने के बाद देखिए और इसको इस तरह मिलाऊंगे जहां मेरा फिटिंग का निशान है इस परकार से मिलाते हुए ऐसे सीधा निशान लगा दो यह देखिए इस परकार से निशान लगाने के बाद ये कटिंग ऐसे तरदूंगे इस परकार और फ्रेंट की जो गोलाई है वो हम आधा इंच अंदर की तरफ लेंगे इस परकार से जो है ये थोड़ी से आप लोगों को प्रैक्टिस करने पड़ेगी बाद युकी गोलाई बहुत ही अच्छी आएगी इस तरह हम इसकी बाद युकी गोलाई कट करवेंगे तो ये मैंने आपको गोलाई बता दी है बाजू की किस परकार से हम निशान लगा करके रखेंगे यह इस परकार से और मोरी जो है वो मेरी 5 इंच है उसमें 1.5 इंच, 7 इंच एक्स्टा ले करके और यहाँ पर यह देखें मारजन के साथ मैं इसको इस परकार मिला दूए यह आपके इस कमीज की बाजू की कटिंग जो है यह देखें इस परकार रखते हुए पहले आप जोड लगा ले क्योंकि आप दिक्कत हो जाएगी आप लोगों फुस्च जिलते वक्त काटते वक्त तो इसलिए पहले आप जोड लगा लें जोड लगाने के बाद फिर आप यह निशान लगाए मैंने यह साथ के साथ आपको निशान लगा के दिखा दिये हैं और इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखना कोई चीज आपको समझ में नहीं आई है तो कमेंट बोक्स में लिख करके मुझे बताईए मैं आपकी समझा दूर करूँगी और ऐसे ही वीडियो में आप लोगों को बेज़ती रहूंगी धन्यवाद